पेशावर में क्या पूरे पाकिस्तान में निरंतर सिखों को टारगेट किया जा रहा है? ये पहली घटना नहीं है। आप कल्पना कीजिए कि प्री इंडिपेंडेंस जहाँ पे लाखों की तादाद में लोग थे और उसके बाद पोस्ट इंडिपेंडेंस भी 20 लाख से ज़्यादा वहाँ की पॉपुलेशन थी, आज मात्र सात आठ हज़ार लोग रह गए। आप कल्पना करके देखिए कि ज़ीरो पॉइंट वन परसेंट से भी पॉपुलेशन नीचे आ गई बीस लाख के मुकाबले। अभी जो तरलोक सिंह और मनमोहन सिंह की घटना हुई, पहले तरलोक सिंह को फ्राइडे को गोली मारी गई, वो किसी तरह उनको बचाने में कामयाब, उनको हॉस्पिटल तुरंत ले गए। वहीं दोबारा पेशावर में सरदार मनमोहन सिंह जी को कल निशाना बनाया गया। मनमोहन सिंह जी एक ग्रॉसरी की दुकान चलाते थे, छोटी परचून की दुकान चलाते थे। पश्तून में वो बार बार एक बात कह रहे हैं इनको कि तुम खाली करो, तुम छोड़ कर जाओ। जो हमारे लोग इंटीरियर में थे वो छोड़कर शहर में भी आ गए इसी खौफ के चलते, लेकिन अब शहर में भी जीने नहीं दे रहे। और पाकिस्तान के अंदर माइनॉरिटी अकलियतों की किसी भी तरीके की सिक्योरिटी नहीं है। अब आप कल्पना करके देखिए, दो दिन में दो लोगों के ऊपर गोली चली, लेकिन वहाँ की सरकार की तरफ से किसी भी तरीके की प्रतिक्रिया नहीं आई उनकी सेफ्टी और सिक्योरिटी को लेकर। इसलिए बदहाल है, बुरा हाल है, माइनॉरिटी सेफ नहीं है और उनको तो मजबूर किया जा रहा है कि आप पेशावर पक्का छोड़े, पाकिस्तान छोड़े, सिखों को मजबूर किया जा रहा है।
इससे पहले पाकिस्तान में चाहे वो जो लड़कियाँ हैं उनको भड़काने की बात हो या कुछ हो देखी जा रही है, तो आप यहाँ पे हाई कमीशन में या जो है।
जी, हम हम विदेश मंत्रालय से मैंने आज ही अभी सुबह बात की है। I am continuously in touch with मैं निरंतर उनके संपर्क में हूँ। उन्होंने भी कहा है कि वो मंडे को इस पर कार्रवाई करेंगे। लेकिन मैं जो कहना चाहता हूँ, भारत सरकार की एक सीमाएँ हैं, वो बहुत हमारी वहाँ पे अमदाद नहीं कर पाएंगे, क्योंकि पाकिस्तान की सरकार की बात नहीं है, पाकिस्तान का अवाम भी ये मानता है कि वो एक मुस्लिम स्टेट है और वहाँ पे वो किसी और कम्युनिटी के लोगों को नहीं जीने देंगे। तो मुझे लगता है कि सरकार भी वहाँ पे उन लोगों के आगे घुटने टेक चुकी है जो ऐसे लोग हैं, जो हार्ड लाइनर्स हैं, जो इस्लाम की खाली बात करते हैं, दूसरे धर्मों को नहीं जीने देना चाहते, उनके आगे सरकार घुटने टेक चुकी है। इसलिए हमारी सरकार की तरफ से कितनी भी बातचीत की जाएगी, वहाँ की सरकार के सिर पर जूं नहीं सरकने वाली।